Welcome everyone. आज हम लोग periodic table के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। जैसा आप जानते हैं कि जब चैप्टर्स ख़त्म होता है तो हम कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो कि एक तरीके से आपको प्रैक्टिस होती है क्वेश्चंस कैसे बोर्ड में पूछते हैं, ठीक है। और हम कुछ ऐसा क्वेश्चन सिलेक्ट करते हैं जो तरीका है सॉल्व करने का बोर्ड में, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कुछ क्वेश्चंस लिया है जिसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए पहला क्या है, the following questions are related with the certain properties of element X having atomic number 20। तो यहाँ पर किसी एलिमेंट है, एलिमेंट का नाम नहीं बताया, एक्स बताया है, उसका एटॉमिक नंबर क्या है, 20 बता दिया है। तो क्वेश्चंस कई तरीके से बनते हैं, ठीक है। तो, अ, periodic table के फॉर्म में भी बनते हैं, ठीक है। उसमें से कोई एलिमेंट हटा दिया, उससे पूछ लिया कि कौन सा एलिमेंट है, फिर उसके बारे में सारा पूछ लेता है कि मेटल है कि नॉन मेटल, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, वैलेंसी क्या है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, तो उस तरीके से सब बनते हैं। तो यहाँ पर एक्स एलिमेंट जो है पता करना, आइडेंटिफाई एलिमेंट एक्स। तो देखिए जब आपको एटॉमिक नंबर, अ, हमने बताया था कि एलिमेंट्स आपको 20 तक एटलीस्ट याद करना है जो आपके कोर्स में है। तो हम यहाँ पे आपको बताते हैं ये एलिमेंट क्या है, कैल्शियम है। एलिमेंट क्या है, कैल्शियम है। गिव इट्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो 20 है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हुआ, 2882, ठीक है। अब देखिए ये 20 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मतलब कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकल गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको हमने पिछले भी लेक्चर में कई क्वेश्चंस को डिस्कस किया पढ़ाते समय, ठीक है। Is it a metal और नॉन मेटल, मेटल नॉन मेटल को पहचानने के लिए हमने बताया था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लास्ट में 1 2 3 अगर है तो वो क्या है, मेटल है। क्या है, मेटल है। क्लियर हुई बात। देखिए तीन क्वेश्चन कितने ईजिली तरीके से सॉल्व हो गए। Now fourth, how many valence electron are present in element X. तो एलिमेंट एक्स के में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने प्रेजेंट है, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन पहले आपको पता होना चाहिए, इस वजह से वीडियो देखना ज़रूरी है कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है। हमने वहाँ बताया था आउटर मोस्ट सेल में जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं उसको वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो इसके आउटर मोस्ट मतलब जो लास्ट में जो है होता है वो आउटर मोस्ट सेल होता है। तो आउटर मोस्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो उसको वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। In which group and period element X is present. तो हमने ग्रुप और पीरियड भी निकालना बताया था, उसी valence valency, valence electron valency में ही ग्रुप और पीरियड्स भी निकालना बताया था, ठीक है। और हमने ग्रुप और पीरियड्स को डेफिनेशंस को कैसे याद कर सकते हैं वो भी हमने ट्रिक दी थी।
तो इन विच ग्रुप, तो ग्रुप पता करना है, तो हमने बताया जो लास्ट में आता है वो ग्रुप ही डिनोट करता है, ठीक है। तो इसका जो ग्रुप हुआ G is equal to two, मतलब ग्रुप टू है। और पीरियड क्या हुआ, तो जितने आपको यहाँ पर दिख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में, जैसे टू एट एट टू है तो चार दिखें, तो इसका पीरियड क्या हुआ, फोर हुआ, ठीक है। तो ये होगा। Now next question, is this element greater in size than magnesium और स्मॉलर? तो ये मैग्नीशियम से बड़ा है कि छोटा, तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए ट्वेल्व, और इसका क्या है ट्वेंटी, तो अब आप ही बता दो बड़ा कौन है, ठीक है। तो आवाज़ मुझे यहाँ तक सुनाई पड़ रही है कि क्या है, ग्रेटर है, ये मैग्नीशियम से बड़ा है। तो next question, what type of bonding will you expect between element X and oxygen? तो देखिए ये क्वेश्चंस, अ, केमिकल बॉन्डिंग में वैसे क्लियर होगा नेक्स्ट चैप्टर में। वैसे आप अभी जान जाइए कि जो भी एलिमेंट्स वन, टू और थ्री लूज करते हैं इलेक्ट्रॉन, वो आयोनिक बॉन्ड और इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है। आयोनिक बॉन्ड या कहिए इसको इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड बनाते हैं। तो देखिए कितने इजी तरीके से ये क्वेश्चन जो है सॉल्व हुआ। और जो फाइव सिक्स होते हैं ये लेते हैं, ठीक है, बाकी फोर वाला जो होता है वो शेयर करता है, जो शेयर करते हैं वहाँ पे कोवैलेंट बनता है, वो हम लोग इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो केमिकल बॉन्ड में देखेंगे। तो ये एक क्वेश्चन सॉल्व हुआ, ये पूरे पाँच मार्क्स के आते हैं आपके। नाउ नेक्स्ट इज, देखिए ये मैच द फॉलोइंग वैसे हमें लेना नहीं चाहिए, पर मुझे लगा कि मेन इस चैप्टर का यही है, पीरियोडिक प्रॉपर्टी ही बहुत ज़्यादा मेन हमें लगा, और वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो उस लिए वो क्वेश्चन हमने लिया, ठीक है। तो, तो देखिए अगर आपने पीछे की वीडियो देखी है तो वहाँ से ये बड़ी ईजिली सॉल्व हो जाएगा कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का कौन से इधर मैच है, आयोनाइजेशन एनर्जी का, मेटालिक कैरेक्टर का, नॉन मेटालिक कैरेक्टर का, ग्रुप और पीरियड सारे सॉल्व हो जाएंगे। तो ठीक है, पहले मैं बताता हूँ आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताया था कि जब इलेक्ट्रॉन्स आता है तो एनर्जी लूज होती है, एनर्जी रिलीज्ड होती है, तो वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया, ठीक है। और आयोनाइजेशन एनर्जी आया तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या है, जब कोई इलेक्ट्रॉन लूज करता है आउटर मोस्ट सेल से तो उसको एनर्जी चाहिए ठीक है, लूज करने के लिए, तो एनर्जी रिक्वायर्ड, ठीक है। मेटेलिक कैरेक्टर, और ये एनर्जी जो लूज करता है, आयोनाइजेशन एनर्जी जिसको लूज कराता है वो मेटेलिक कैरेक्टर कराता है, tendency to lose electron. Non metallic character, ठीक है, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर क्या होता है, एनर्जी टू गेन इलेक्ट्रॉन। तो ये जो मेटेलिक कैरेक्टर है, ठीक है, ये आयोनाइजेशन पोटेंशियल के लिए, नॉन मेटेलिक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए। ये लूज करा करता है तो कराता कौन है, ionization potential energy. Non metallic character gain करता है तो गेन करने में भी एनर्जी लगती है, रिलीज होती है, तो इलेक्ट्रॉनिक एफिनिटीज हुआ। और ग्रुप ऑफ पीरियड्स की हमने ट्रिक बताई थी आपको, वो अच्छे से आपको याद होगी। तो ग्रुप्स हमेशा G V is equal to eighteen बताया था, वर्टिकल्स में होते हैं। और पीरियड्स क्या होते हैं, P H is equal to seven, मतलब पीरियड पी एच मतलब period horizontal is equal to seven होते हैं, तो सेवन हो गया, तो पी एच सेवन हो गया। देखिए ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया कितना ईजी तरीके से। नाउ देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन आपके लिए है जो हमें आप कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कि ये क्वेश्चंस कैसे सॉल्व आपने किया है, ठीक है। और जिसको प्रॉब्लम है वो भी क्वेश्चन नंबर डाल के हमसे आंसर पूछ सकता है। तो मैं यहाँ पर सारे क्वेश्चंस हमें क्लियर दिख रहे हैं, कहीं कोई डाउट नहीं है। और लास्ट में यहाँ पर, अ, जो है कि, अ, ये जो है लास्ट क्वेश्चन फाइव में इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट लिखा हुआ है। Chlorine, fluorine, chlorine, bromine, iodine are the members of group seventeen of the periodic table. How many valence electron are present in the fluorine and iodine? तो कितने प्रेजेंट हैं वो आपको बताना है, ठीक है। वैसे एक बार मैं रीड कर देता हूँ। Name the first and the last element in period three. First और लास्ट एलिमेंट बताना है। What happen to atomic size of element on moving across the period? तो एटॉमिक साइज क्या होगा जब हम पीरियड्स में मूव करेंगे। What common feature electronic configuration is seen at the end of period? तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में क्या कॉमन फीचर दिखेगा पीरियड में। Why elements of the same group have similar chemical property? तो सेम ग्रुप में सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टी क्यों है वो हमें बताना है। बाकी लास्ट क्वेश्चन हमने आपको बता दिया। तो guys, if you like my content, my video, please like, comment and share. Those who have first time visited on my channel, please subscribe my channel. Thank you.